Good morning students. Math हम लोग पहला Chapter Review पढ़ रहे थे, तो हम लोग इसमें 15 तक कर लिए थे। हमें 16 और 17 करना था और इसको मैं आपको समझाने वाला भी हूँ अच्छे से, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा। ये दोनों क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और इसके आंसर्स भी हैं। तो 16 देखते हैं हम लोग। Find the prime factors by repeated division. तो रिपीटेड डिवीजन क्या है, आपको बार बार डिवाइड करना होगा और प्राइम फैक्टर फाइंड करने हैं तो आपको सबसे लोएस्ट पॉसिबल जो नंबर होगा आपको पहले उससे काटना होगा। जैसे 16 है, अगर 16 को हम 8 से भी काट सकते हैं, 4 से भी काट सकते हैं, लेकिन नहीं, हमें उसे सबसे छोटे नंबर यानी 2 से काटना होगा। अगर वो 2 से कटता है तो टू, टू, टू से कटेगा 16, इसलिए 2 से काटेंगे। तो पहले 2 से देखेंगे कटता है कि नहीं, फिर 3 से, फिर 5 से, तो प्राइम नंबर से ही उसको काटेंगे, ठीक है ना, और छोटे से बड़े तक जाएंगे। तो अगर हम 70 को काटते हैं तो 257 से कट जाएगा और 128 से काट, 128 को काटते हैं तो सिर्फ 2 से ही पूरा कट जाएगा। तो 70 को हम लोग करके देख लेते हैं। तो 16 है यहाँ पे, ठीक है, हम लोग सेवनटीन, 70 को कर रहे हैं। तो 70 को पहले 2 से, तो पहले 2 से हम देखते हैं, 2 से डिवाइड लास्ट में 0 है तो हो जाएगा, तो हम लोग 2 से इसको डिवाइड करते हैं तो 35 बार में जाएगा। ओके, यहाँ देख भी सकते हैं अगर आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही हो तो। तो यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स, वन बचा, टू फाइव जा टेन, ये कट गया, तो 35 बार में कटा। अब 35 तो पहले 2 से देखेंगे, लास्ट में 5 है नहीं कटेगा, 3, 3 से भी नहीं कटेगा, तो 5 से देखेंगे, 5 से 7 बार कट जाएगा और 7 1 बार में कट जाएगा, यानी 70 जो 257 से कटेगा, तो 257 हमने लिख दिया है, ठीक है। अब 17 देखते हैं हम लोग। Which number is 17,349 more than 28,643? तो आपको मतलब बताना है कि कौन सा नंबर है जो इस नंबर से इतना ज़्यादा है। तो अगर ज़्यादा है तो हमको क्या करना होगा, हमको इन दोनों को प्लस करना पड़ेगा, तभी वो बड़ा नंबर पता चलेगा। इस तरह से जैसे मैंने किया है 17 का, तो इसमें मैंने दोनों नंबर्स को जोड़ दिया है, तो आंसर क्या आया, 45,992, ठीक है, 45,992। हम लोग दूसरा देखते हैं। By how much is two lakh five hundred ninety two greater than the sum of sixty five thousand three hundred ninety four and eighty nine thousand five hundred two. तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन कह रहा है कि ये जो नंबर है इन दोनों को जोड़ने के बाद, ठीक है, मतलब फिर भी कितना बड़ा है, इन दोनों को जोड़ने के बाद भी ये जो 2 लाख है वो इन दोनों जोड़ने जोड़ने से कितना बड़ा है। तो हमको करना क्या है, सिंपल, इन दोनों को पहले जोड़ना है, ठीक है, और फिर इसमें से माइनस कर देना है।
हम लोग आंसर देखते हैं। जैसे यहाँ हमने सेवनटीन भी किया है तो पहले हम इन दोनों नंबर्स को जोड़ेंगे। तो मैंने इन दोनों नंबर्स को जोड़ा, four two six, nine zero nine, five three eight, nine five fourteen, carry one, eight six fourteen और वन फिफ्टीन। तो ये नंबर हम लोग ने जोड़ लिया। अब हमको निकालना है, बताना है कि ये टू लाख वाला नंबर था वो इस नंबर से कितना बड़ा है। तो हमने इसमें टू लाख में वाले नंबर में से two lakh five ninety two में से इसको माइनस कर दिया। तो हमने माइनस किया तो कितना आ रहा है, forty five thousand six hundred ninety six. ठीक है, आप लोग भी आंसर अपना मैच कर लीजिएगा, forty five thousand six hundred ninety six. ठीक है, अब हम लोग सी देखते हैं। अब बिल्डिंग है फिफ्टीन फ्लोर्स, तो एक बिल्डिंग है जिसमें कितने फ्लोर्स हैं, फिफ्टीन फ्लोर है। ईच फ्लोर है नाइन फ्लैट्स और हर फ्लैट में कितने, नाइन फ्लैट हैं। तो फिफ्टीन फ्लैट में कितने, फिफ्टीन फ्लोर्स में कितने फ्लैट होंगे, तो फिफ्टीन इंटू नाइन। अब बोल रहे हैं कि each flat has four rooms और सारे फ्लैट में चार चार फोर फोर रूम्स हैं। ओके, तो हमें fifteen into nine into four, how many rooms are there in the building. तो क्या पूछ रहा है आपको, रूम्स पूछ रहा है। हमको क्या निकालना है, रूम्स। तो रूम्स कैसे निकलेंगे, हर फ्लोर में, तो हमें पहले फ्लोर देखना पड़ेगा। हर फ्लोर में नाइन फ्लैट्स हैं, यानी फिफ्टीन इंटू नाइन, और हर एक फ्लैट में फोर रूम्स हैं, तो इंटू फोर। तो हमने उसको किया है, यहाँ आप देख सकते हैं fifteen into nine into four, तो fifteen into four sixty, sixty into ninety, sixty into nine five hundred forty. ठीक है, डी देखते हैं। The product of two number is fifty four thousand eight hundred eighty, if one of them is five hundred sixty find the other. तो जैसे बोल रहा है कि दो नंबर हैं जिनका प्रोडक्ट यानी मल्टीप्लाई करने पे इतना forty five thousand eight hundred eighty आता है। अगर एक नंबर फाइव हंड्रेड सिक्सटी है तो दूसरा नंबर क्या है। तो ऐसा जो भी क्वेश्चन हमको इसमें क्या करना होता है कि अगर दूसरा नंबर निकालना है तो हमको जो पहला नंबर दिया है उस नंबर से इसमें डिवाइड करना होता है। ठीक है, तो अगर हम इस नंबर से डिवाइड करें तो हमें दूसरा नंबर पता चल जाएगा। तो सिंपल हमने वही किया है, सेवनटीन डी में fifty four thousand eight hundred eighty में फाइव हंड्रेड सिक्सटी से डिवाइड किया है। तो हमने टेबल पढ़ा तो उस तरह से हमने पहले नाइन बार लिया है, ठीक है, फाइव तो फाइव हंड्रेड फोर्टी आया, फिर ये माइनस हुआ फाइव हंड्रेड फोर्टी एट आया, फिर जीरो उतारा, फिर एट बार में पूरा कट गया। तो दूसरा नंबर कौन सा होगा, नाइन्टी एट। ठीक है, तो ये कट जाएगा और जो भी आपका आंसर आएगा, जो भी आपका डिविजिबल आएगा क्या है, नाइन्टी एट, तो वो क्या होगा, आंसर होगा, वो दूसरा नंबर होगा। हम लोग सेवनटीन का ई देखते हैं। Find the number which when divided by twenty nine gives forty as quotient and twelve as remainder.
तो जब किसी नंबर को ट्वेंटी नाइन से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, तो हमें वो नंबर अभी नहीं पता है, तो उस नंबर को हम ट्वेंटी नाइन से डिवाइड कर रहे हैं, तो उसका जो क्वोशेंट है वो कितना आ रहा है फोर्टी और रिमाइंडर कितना आ रहा है ट्वेल्व। तो हमें वो नंबर बताना है। तो उस नंबर को हमें बताने के लिए क्या करना पड़ेगा, ट्वेंटी नाइन को फोर्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और रिमाइंडर आ रहा है तो इसलिए उसको जोड़ना होगा, रिमाइंडर ट्वेल्व को जोड़ना होगा। तो पहले इनका मल्टीप्लाई और फिर उसमें ट्वेल्व जोड़ देंगे। जैसे कि मैंने ये में किया है, तो पहले मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी नाइन इंटू फोर्टी और उसमें ट्वेल्व जोड़ना है। तो आप जब ट्वेंटी नाइन में फोर्टी का मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा वन थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी, उसमें आप ट्वेल्व जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा one thousand one hundred seventy two. Okay, अब हम लोग सेवनटीन का एफ देख लेते हैं। Find the smallest five digit number that is divisible by thirty five. तो आपको बताना है कि फाइव डिजिट की वो सबसे छोटी नंबर जिसको हम लोग थर्टी फाइव से कम्प्लीटली डिवाइड कर सकें। तो फाइव डिजिट की सबसे छोटी नंबर कौन सी होगी, टेन थाउजेंड वन यानी फोर जीरो। तो अब हमें इसको थर्टी फाइव से पहले डिवाइड करना है, हमें पता करना है कि वो छोटी सी नंबर कौन सी होगी। तो पहले हम इसको क्या करेंगे, थर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे। तो हमने डिवाइड शुरू किया है, हमने थ्री बार लेते तो ज़्यादा था, फिर टू बार लिया तो सेवेंटी, फिर थर्टी बचा, फिर जीरो उतार दिया, फिर एट बार लिया टू एटी, फिर ट्वेंटी बचा, फिर जीरो उतार दिया, फिर फाइव बार लिया तो वन सेवेंटी फाइव, लास्ट में कितना बच गया, ट्वेंटी फाइव रिमाइंडर बच गया। ओके, तो अब हम क्या करेंगे कि जिस नंबर से डिवाइड किया था और जो रिमाइंडर बचा है उसको माइनस कर देंगे। जैसे थर्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव माइनस कर दिया, ठीक है, तो इस नंबर से डिवाइड किया था और ये क्या है रिमाइंडर, तो हमने इस नंबर से इसको माइनस कर दिया तो कितना बचा टेन। यानी अगर इस नंबर में टेन और होता तो क्या होता, ये नंबर पूरी तरह से कट जाता। तो हमने इस नंबर में टेन और जोड़ दिया, यानी टेन थाउजेंड टेन। तो अब ये नंबर थर्टी फाइव से पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा और सबसे छोटा नंबर यही होगा, क्योंकि इससे कम जो भी आप नंबर लेंगे, जैसे टेन थाउजेंड नाइन या एट लेंगे तो वहाँ पे कुछ ना कुछ थर्टी फाइव के बजाय वहाँ पे क्या बचेगा, थर्टी फोर, थर्टी थ्री, कुछ ना कुछ बच जाएगा। ओके, तो टेन थाउजेंड टेन ये हम लोग का आंसर होगा। अब ये जी है लास्ट वाला देखते हैं। Ravi wants a computer that cost rupees thirty one thousand two hundred. तो एक कंप्यूटर खरीदा है रवि जो कि कितने का है, थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड का है। He can take it home by paying rupees six thousand. तो वो उसको घर ले जा सकता है कितने, छः हज़ार रुपये देके, and pay the rest in twelve equal monthly payments. और ठीक है, छः हज़ार रुपये दे देगा और बाकी जो भी बचेगा उसमें वो बारह महीनों में इक्वल अमाउंट में मंथली रूप से देते रहेगा। ठीक है, how much will he have to pay each month, तो उसको कितना पैसा हर महीने देना होगा।
तो जिस तरह से क्वेश्चन में कहा गया thirty one thousand two hundred, तो छः हज़ार रुपये तो वो दे देगा, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ जो है वो वहीं पे दे देगा, पेमेंट कर देगा। तो उसको पहले हमने माइनस कर देते हैं, तो बचा कितना, twenty five thousand two hundred. अब क्या है कि जो twenty five thousand two hundred है वो उसको कितने बारह महीनों में देना है, ट्वेल्व मंथ्स में देना है, और हर महीने वो देगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, उसको ट्वेल्व से डिवाइड करना पड़ेगा, ये पता करने के लिए उसको हर महीने कितना देना है। तो हमने ट्वेल्व से इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, वन बचा, फिर ट्वेल्व बन जा, यहाँ पे हमने अगर टू उतार दिया था, ट्वेल्व बन जा ट्वेल्व कट गया। अब यहाँ पे जीरो जीरो बचे हैं, तो आपने पढ़ा होगा कि लास्ट में अगर कोई जीरो बच जाता है तो हम इसको यहाँ जीरो लिख के उसको काट सकते हैं, ओके। या फिर आप जीरो बार टेबल पढ़ लीजिए सीधा, तो अगर जीरो बार टेबल भी पढ़ेंगे तो हमें क्या आएगा, ट्वेल्व इंटू जीरो जीरो ही आएगा। तो आप इस तरह से कर सकते हो, जीरो जीरो कट जाएगा दो बार में। तो ये कितना आ जाएगा, टू थाउजेंड वन हंड्रेड। तो छः हज़ार रुपये तो दे दिया, सिक्स थाउजेंड रुपीज़। अब उसको हर महीने कितना देना होगा, टू थाउजेंड वन हंड्रेड। तो टू थाउजेंड वन हंड्रेड हर महीने दे दे के अपना जो पूरा पैसा है वो पूरा कर लेगा। तो इस तरह से हम लोग का एक्सरसाइज वन ए ख़त्म होता है। अब हम लोग एक्सरसाइज वन बी देखते हैं। तो ये मैं आपको अभी क्वेश्चन बता देता हूँ, थोड़ा समझा देता हूँ, बाकी इसका आंसर नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। तो ये जो पूरा Chapter है वो fraction पे है। आपने fraction के बारे में पिछले class में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑफ होता है, ऑफ को हम लोग मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देते हैं और इसके बाद इसका आप आंसर निकालेंगे। यहाँ पे जो बी है उसमें, ठीक है, तो आपने fraction के टाइप्स पढ़े होंगे, जैसे proper fraction, improper fraction, तो आपको वो बताना है। mixed fraction, तो आपको बताना है कि कौन सा कहाँ पे है, कहाँ हमारा इंटीग्रल पार्ट आपने पढ़ा होगा और फ्रैक्शनल पार्ट पढ़ा होगा, तो वो आपको भरना है। like fraction क्या होते हैं, unlike fraction क्या होते हैं, तो वो यहाँ पे बताना है, ठीक है। और equivalent fraction क्या होते हैं, तो equivalent fraction पे ही आपको ये भरना भी है, ओके। ये ट्रू या फॉल्स ये बताना है आपको। लोएस्ट टर्म और lowest terms में कैसे करते हैं वो आपको बताया गया है पिछले class में कि इन दोनों को काटेंगे कॉमन नंबर से और तब तक काटेंगे जब तक कि वो कटने लायक ना बचे, मतलब एकदम छोटे से छोटे फॉर्म में आ जाए, ठीक है, स्मॉल टू एकदम स्मॉल हो जाए। तो जब सबसे लोएस्ट हो जाएंगे तो वही क्या होता है, लोएस्ट फॉर्म होता है इनका। इसमें place value पूछा गया तो place value ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इसमें जो डेसिमल है, डेसिमल के बाद का भी पूछा गया है, तो वो आपको बताना है। expanded form या पढ़े होंगे, expanded form कैसे लिखते हैं वो आपको लिखना है। यहाँ पे रुपीज़ और पैसे दिए गए उसको आपको रुपीज़ में लिखना है, तो आपको इसको डेसिमल में लिखेंगे तो डेसिमल को कैसे कन्वर्ट करना है वो आप लिखना है। इसके बाद यहाँ पे ये दो नंबर हैं, इनको आपको मिक्स fraction में बदलना है, तो इसको अलग इसको अलग, ठीक है। तो आपको मिक्स fraction में कैसे बदलते हैं आपको ये पढ़ाया गया है, आप ये कीजिए। इन दोनों नंबर्स को आप इम्प्रॉपर में कैसे चेंज करेंगे, इसको डेसिमल में कैसे चेंज करेंगे, इसको fraction में, like fraction में कैसे बदलेंगे, वो आपको करना है। यहाँ पे फिल इन करना है कि कौन सा ग्रेटर है, कौन सा स्मॉलर है, कौन सा इक्वल है, तो ये आपको बताना है दोनों क्वेश्चन में, थर्ड में और फोर्थ में। फाइव में arrange in descending order, arrange in ascending order. तो ascending order और descending order में करना है। तो ascending order और descending order क्या होता है? ascending order मतलब छोटे से बड़ा, ठीक है, तो पहले स्मॉल आएगा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ठीक है। डिसेंडिंग में जस्ट असेंडिंग का उल्टा, ठीक है, इसमें बड़े से छोटा जाता है, पहले सबसे बड़ा आएगा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, इस तरह से। सेवन्थ में फाइंड करना है तो आपको फ्रैक्शंस का ऐड, ठीक है, सब्ट्रैक्ट ये बताया गया है, डेसिमल का ऐड सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, तो आपको वो सॉल्व करना है। एट्थ देखते हैं हम लोग, three by seven of a bottle is full, what fraction of the bottle is empty. तो अगर बॉटल का थ्री बाई सेवन फुल है तो कितना हिस्सा है, कितना fraction है जो बॉटल में अभी भी खाली है। तो ये कैसे करते हैं, ये आपको वन में से थ्री बाई सेवन को माइनस कर देना है। ओके, बी देखते हैं, two by seven of the flowers in a vase are red. तो टू बाई सेवन क्या है, रेड है। Three by seven of them are white, और थ्री बाई सेवन वाइट है और बाकी जो है येलो है। तो आपको बताना है कि if the vase has twenty one flowers how many are yellow. तो आपको करना क्या मैं वो बता देता हूँ। तो टू बाई सेवन, ठीक है, अब रेड है और वाइट है तो दोनों को हम पहले जोड़ देंगे कि हमको ये पता है कितने हैं, तो three by seven plus two by seven, तो ये जितना भी आएगा उसको हम लोग वन से माइनस कर देंगे, ठीक है। आप चाहे तो वन में से माइनस भी कर सकते हो या फिर, ठीक है, तो आपको इन दोनों को जोड़ना है, वन से माइनस करना है, तो आपको पता चल जाएगा कि येलो जो फ्लावर्स हैं वो किस रेशियो में है, ठीक है। तो कुछ बाई सेवन वो भी होंगे। तो अब आपको पता है कि ट्वेंटी वन फ्लावर्स है, तो वो कित-, येलो कितने निकालेंगे, तो आपको क्या करना होगा, इसका इसमें मल्टीप्लाई करना होगा, जो आपका आंसर आएगा ऐड करने के बाद फिर वन से माइनस करने के बाद जो आंसर आएगा उस आंसर को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आपको ये पिछले class में पढ़ाया गया इसलिए मैं बहुत ज़्यादा भी एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ और इसका आंसर नहीं बता रहा हूँ, आपको यह पहले खुद से ट्राई करना है। If a dozen, ठीक है, डजन का मतलब ट्वेल्व, ठीक है, दर्जन, plates cost four hundred eighty rupees, what will be the cost of seven plates. तो आपको बताना है कि अगर एक दर्जन प्लेट का दाम, ठीक है, एक डजन प्लेट्स का दाम फोर हंड्रेड एटी रुपीज़ है, तो सेवन प्लेट्स का कॉस्ट कितना होगा। तो आप पहले वन का निकालेंगे फिर आप सेवन का निकालेंगे, तो आप ये कर सकते हैं, ठीक है। आपको ये पूरा करना है। तो आप ये जो भी एक्सरसाइज है वन बी, मैं इसका इमेज आप अपलोड कर दूंगा, आपको ये पूरा क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर एट तक करना है और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका आंसर देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।